आज हम बात करेंगे होम्योपैथिक रेमेडी ambra grisea के बारे में Allen's keynotes materia medica से। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले ambra grisea का थोड़ा सा इंट्रोडक्शंस। इसका कॉमन नेम एम्बेरिग्रस है। यह एक नोसोड है। नोसोड मतलब होता है कि होम्योपैथी में ऐसी दवाई है जो कि डिसीज प्रोडक्ट से बनाई जाती है, डिसीज सिक्रीशन से बनाई जाती है। तो ambra grisea जो मेडिसिन है वो morbid secretion of the sperm whale से प्रिपेयर करते हैं और हैनीमन ने इसको प्रूव किया है। और अगर क्लासेस की बात करें तो क्लास सेवन में इसको हम लोग क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में। तो इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ऐसा बच्चा for the children specially the young girls who are excitable, ठीक है, यंग गर्ल है, नौजवान गर्ल है जो कि एक्साइटेबल है, ओके, एक्साइटेड है, नर्वस है, वीक है, okay, nervous affection of the old people, nervous worn out, ठीक है, नर्वसली पूरा पेशेंट मेंटली कैसा है, वॉर्न आउट है, थका हुआ है, वीक है, ओके। ये कब है, ओल्ड पीपल्स की बात है, ओके। अगर यंग गर्ल्स है तो वो कैसी एक्साइटेबल है और for childrens also excitable. Physical body makeup देखें तो lean thin emaciated person who take cold easily, easily क्या करता है ये ठंडी चीज़ों से अफेक्टेड हो जाएगा। तो अम्बरिया का, ambra grisea का पेशेंट का कॉन्स्टिट्यूशन कैसा हमने देखा, ऐसा पर्सन अगर बच्चों की बात करें और यंग गर्ल्स की बात करें तो कैसी है, एक्साइटेबल है, ओके। ओल्ड पीपल की बात करें तो नर्वस वॉर्न आउट हो गया, मतलब मेंटली पूरा एग्जॉस्टेड वॉर्न आउट हो गए वो, और लीन थीन होगा क्योंकि इतना ज़्यादा स्ट्रेस और इन सब के कारण, मेंटल सिम्टम्स के कारण पेशेंट लीन थीन एमासिएटेड रहेगा और ईजिली कोल्ड ले लेगा, ओके, ईजिली कोल्ड ले लेगा मतलब जल्दी से सर्दी हो जाएगी, कोल्ड चीज़ों से जल्दी अफेक्टेड हो जाएगा, ओके। अब बात करते हैं main important point of the ambra grisea, that is the mental generals. तो ambra grisea एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है ऐसे पेशेंट्स में जिसमें बिजनेस लॉस के कारण या बिजनेस एम्बेरसमेंट के कारण जो सिम्टम्स आ रहे हैं, नींद नहीं आना, ओके, ग्रेट सैडनेस, रोना, ये सब चीज़ें बहुत अच्छी रेमेडी है इनके लिए। तो देखते हैं great sadness, sit for weep, sit for days and weep, ठीक है, बहुत ज़्यादा सैड रहेगा पेशेंट्स और बैठे बैठे रोता रहेगा बहुत दिनों तक, ठीक है। After the business embarrassment, business में कुछ उसको लॉस हुआ है या फिर कुछ ऐसा एम्बेरसमेंट हुई है, उसके, अ, रेपुटेशंस पे कुछ बात आई है तो वो सो नहीं पा रहा है, unable to sleep, must get up, उठ जाएगा, ओके। तो cimicifuga and sepia is also remedies. Mouth की अगर मैं बात करूँगी, माउथ में क्या होता है, पेशेंट्स को रेनुला होता है, ठीक है, पेंटअप हो जाता है सिक्रीशन, तो रेनुला विथ फीटेड ब्रीथ, ठीक है, ब्रीथ मतलब उसकी सांस में ऐसा फीटेड सड़ी हुई स्मेल आएगी, okay. Thuja is also remedy for the ranula. Now तो जी I T symptom की बात करेंगे तो sensation of coldness in abdomen, abdomen में उसको ऐसा लगता है पेट में कि कैसा ठंडा कोल्डनेस की फीलिंग आती है। Calcarea is also remedy. अब बात करते हैं प्रेजेंस ऑफ अदर, ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिम्टम है।
दूसरों के प्रेजेंस में जो बच्चा या पर्सन रहेगा वह स्टूल पास नहीं कर पाएगा, ठीक है, फ्रेश नहीं हो पाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है। इवन नर्स अगर मम्मा है वो उनके उसकी प्रेजेंस में भी क्या करेगा, स्टूल पास नहीं कर पाएगा। फ्रिक्वेंट इनएफेक्चुअल डिज़ायर, बार बार एक बार गया पर अच्छे से इफेक्चुअली डिज़ायर नहीं हो और इसको, इसके कारण वो क्या हो जाता है, एंजियस हो जाता है, चिंता हो जाती है उसको कि उसको ऐसे सिम्टम्स क्यों आ रहे हैं। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं जीआईटी सिम्टम्स के बारे में, ठीक है। तो जीआईटी हमने देख लिया, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स को देखते हैं। Discharge of blood between the periods, okay, जो पीरियड्स है उनके बीच में क्या हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा पेशेंट को, okay, at every little accident, ठीक है। थोड़ा सा भी कुछ एक्सीडेंट्स वाला है, थोड़ा सा लॉन्ग वॉक कर ली या फिर हार्ड स्टूल हो गया, थोड़ा सा कुछ भी ज़्यादा सी एक्सरसाइज हुई तो उसके पीरियड्स से क्या हो जाएगा, बिटवीन द पीरियड्स क्या हो जाएगा, उसको पीरियड्स आ जाएंगे, मतलब अभी टाइम नहीं आया बट पीरियड्स आ जाएंगे उसकी, ठीक है। ल्यूकोरिया इसका होता है thick bluish white mucus, okay, bluish white mucus जैसा ल्यूकोरिया होगा, specially only the light, night में, सिर्फ रात में ल्यूकोरिया होता है, तो नाइट ल्यूकोरिया की मेडिसिन है कॉस्टिकम, मर्क और नाइट्रिक एसिड, ओके। अब देख लेते हैं हम लोग रेस्पिरेटरी सिम्टम्स को। तो रेस्पिरेशन की भी एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है ambra grisea. Violent cough in spasmodic paroxysm, ठीक है, बहुत ज़्यादा कफ है, एक फिक्स पैराक्सियम में आ रहा है, स्पाज्मोडिक लाइक है, साथ में इरक्टेशन है, डकारों के साथ साथ क्या है इसका कफ और हॉर्सनेस के साथ। गले में हॉर्सनेस क्यों हो रही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जोर से इसने टॉकिंग या रीडिंग कर ली है, उसके बाद इसको एग्रावेशन होता है। इवनिंग में विदाउट और मॉर्निंग में विद एक्सपेक्ट्रेशन, ठीक है, इवनिंग के टाइम में एक्सपेक्ट्रेशन मतलब गले से बलगम नहीं निकलता है, लेकिन मॉर्निंग में इसको क्या होता है, एक्सपेक्टोरेशन होता है। हायोसाइमस भी एक रेमेडी है, morning with expectoration. Whooping cough की बात करें तो होता है whooping cough but without crowing inspiration, inspiration के साथ क्राविंग सेंसेशन नहीं आता है, जो कि मोस्टली हुपिंग कफ में देखने को, देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग मोडालिटीज़ के बारे में। तो देख लेते हैं कि इसका जनरल पेशेंट कैसा कंप्लेंट्स एग्रावेशन होगी, तो वार्म ड्रिंक से एग्रावेशन होगी, वार्म रूम से एग्रावेशन होगी और म्यूजिक से भी एग्रावेशन हो रही है, ठीक है। लाइंग डाउन से एग्रावेशन हो रही, सोने से, reading, talking aloud, the presence of many people, हमने देखा सिम्टम्स एग्रावेट होता है, स्टूल पास नहीं कर पाता है बच्चा। आफ्टर द वॉकिंग, वॉकिंग के बाद इसके मेंसेस एग्रावेट हो रहे थे, ठीक है। एमोरेशन हमको पता है ईटिंग खाने के बाद इसको अच्छा लगता है, कोल्ड एयर से अच्छा लगता है, कोल्ड फूड, कोल्ड ड्रिंक्स और राइजिंग फ्रॉम दी बेड, ठीक है, बेड से खड़े होने पर पेशेंट को अच्छा लगता है। ये सारे सिम्टम अगर मैनेज हो रहे हैं तो आप ambra grisea को दे सकते हो। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें तो इसके मेंटल सिम्टम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका ल्यूकोरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर रिलेशन की बात करें तो ये सिमिलर होती है asafoetida, cimicifuga, coca, ignatia, moschus, phosphorus और वेलेरियन, ठीक है। इसमें से कुछ फीमेल सिम्टम्स कंपेयर करने के हैं और कुछ जो है ये मेंटल सिम्टम कंपेयर करने के हैं, ओके। ये थी remedy ambra grisea from Allen's keynote materia medica. I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। Thank you and to revise.